जजर के गाउं में एक बुज़ुर्ग की अग्यातवाहन के नीची आने से मौत हो गई बुज़ुर्ग की पहचान साथवर शिये दयाचंद निवासी गाउं जोलरी के रूप में हुई है पुलिस के अनुसार दयाचंद गाउं के साथ ही किसी धाबे पर काम करता था उसी दौरान जब वो सड़क की किनारे खड़ा था तो पीछे से तेजगती से आए एक अग्यात वाहन ने दयाचंद को अपनी चपेट में ले लिया हासा इतना जबदस था कि दयाचंद ने गंभी चोड़ों के चलते मौके पर ही दम तोड़ दिया बाद में कंट्रोल रूम पर मिली सूचना के बाद पुलिस मौके पर पहुंचिया और मृतक किशव को पोस्ट मौटम के लिए जज़र के नागरिक अस्पताल भिज़वा दिया गया महिंद्रगर करीना सडकमार्ग पर गाउंसिग्डी में 24 वर्षिय महिला ने खुदकुशी कर ली इस खुदकुशी के दोरान उसने अपनी पांच महीने की बच्ची को भी मार डाला गाउंसिग्डी के सरपंच सवाई सिंग ने इस घटना की जानकारी देते हुए बताया कि उन्होंने तुरंत प्रभाव से सदे थाना पुलिस को इसकी सूचना दे दी है सूचना मिलने के बाद पुलिस मौके पर पहुंची और दोनों श्यवों को कबजे में लेकर नागरी का स्पताल महिंद्रगर पहुंचाया वही घटना को लेकर उन्होंने चिंता व्यक्त करते हुए कहा है कि गाउं की सबसे अन्होनी घटना है इस घटना को लेकर गाउं में भी भैका महौल बना हुआ है वही पुलिस ने मामला दर्जकर के अगली कारवाई शुरू कर दी है लेकिन आपको बता दे कि अभी तक इस साथ महत्या के पीछे के कार्णू का पता नहीं चल सका यह आज सुबह पता चला कि रगबीर सिंग की पुत्रवदू ने सुसाइड कर लिया पहले तियो चर्चा चली कि वही वह गाईब हो गई लड़की को छोड़के ना बाद इम पता चला कि लड़की कही पेड से टेंगी हुई है और वो उत्रवदू किसी दूसरे पेड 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 ही हुई तो यह गरेलू कारण है मैं तो यह कहूंगा कि दुखत गटना है ऐसा तो नहीं होना चीए समाज में बाकि वाले की मर्जी से भाम क्या कर सकते हैं अभी तक क्या करवाई हो पाई है अभी जिनोंने देखा है उन्होंने पुलिस को फोन कर दिया और पुलिस जो और बादूरगर में मूल दूत के एक डिस्ट्रब्यूटर से अग्याद बदमाशों ने एक लाख अथ हजाड र गाल कर दिया इस हमले में मनोज नामा के डिस्ट्रिब्यूटर के सिरहाथ और कमर पर चोट आई है वही घटना की सूचना मिलते ही पुलिस मौके पर पहुंची और घाल डिस्ट्रिब्यूटर को बहादुरगर के सामाने अस्पिताल में इलाज करने के लिए भरती करवा दिया आपको बता दे कि जिस वक्त की ये वारदात है उस वक्त मनोज नफसगर रोड पर सित अपनी डेरी से कैश कलेक्ट कर रहा था उसी वक्त कुछ बदमाश आये और इस पूरी वारदात को अंजाम दिया वही मनोज ने आरोपियों को जल्द ग्रिफतार करने की पुलिस से मांग की है पुलिस ने भी मनोज के बयानों के अधार पर मामला दर्जकर के अगली कारवाई शुरू कर दी है कित मैं क्यास था एक लगाट हजा था आपका मैं अपने घर जा रहा था या नारा नाई रोड पर रोड़ों दिपर रख्या था मैं ट्रेल्वे रोड़ों था वार अंडर पास से ने गड़ू था पहचांती हो अपन ना पुर जानता निमांद गूँए पंजाब के सांसत सिम्रंजी सिंग मान द्वारा शहीदी आजम भगस सिंग पर टिपनी से युवाओं में रोश है सरव हिंदू समाज ने शहर के रियल विरोड चौंग पर इकठे होकर सांसत का पुतलाफू का और नारिबाजी भी की समाज के लोगों ने सांसत की सदस्यदार रद किये जाने की मांग भी की और कहा कि हिंदू समाज जल्धी महमिहिम राश्टुपती और प्रधान मंत्रे के नाम ग्यापन सौंप कर कानूनी कारवाई करने की मांग करेगा उन्होंने कहा कि शहीद भागत सिंग ने हस्ते हुए अपनी जान हम सबकी आजादी के लिए कुर्बान करती जिन हो ने अपने सभी रिष्टों से उपर भारत मा के सपूतोंने का रिष्टा नबाए जोके हमेशा से ही भारत के नौजवानों के आदर्श है जिसके सामने पूरा भारत आज भी समानसिस जुकाता है और भारती होने का गर्व महसूस करता है जो नहीं रागी उमंद पर ले जाने का काम करते हैं यह बहगत सिंग की आइडियोलोजी का जो एक परनाम है उनको अप्षब ये इतनी गंदी जो राजनी तीन उनकी है कि बहुत ही निंदनिय है इसके हम सभी निंदा करते हैं और मांग करते हैं कि ऐसे को उनकी सदेश्दा हांसी के नागरिक अस्पताल में मृतक हंसराज मामले को लेकर सिसाय गाउं के दलितों द्वारा आरोपियों की गिरफतार की मांग को लेकर धना लगाकर पुलिस प्रिशाशन के खिलाफ प्रदर्शन किया गया मृतक हंसराज के परिशनों ने बताया कि गुरुवार को हंसराज का शरवगाउं के खेतों में मिला था हंसराज को खेत का माल्क वै एक पुलिस कर्मी घर से जब्रण लेके गए थे केत मालिक ने उसे पहले तो 6000 की चोरी करने के मामले में पुलिस से गिरफतार करवा दिया था बाद में छुड़वा भी लिया था शाम चार बजे के करीब हंसराज को एक पर फिर खेत का मालिक परवीन और एक पुलिस करमचारी जब रन घर से लेकर गया वो घर नहीं लोटाया तो गुरुवार को उसका शव परवीन के खेतों में मिला उन्होंने कहा कि हंसराज की हत्या हुई है धने पर बैठे ग्रामीडों की मांग है कि इस मामले में जो जो शामिल है उनकी जल्द गिरफतारी हो साथ ही उन्होंने चेतावने देते हुए कहा है कि जब तक सभी आरोपियों की गिरफतारी नहीं होती वे उनकी मांगे नहीं माने जाती तब तक शव का अन्तिम संसकार नहीं होगा लगाने लगे जाता मजदूरिया काम करता था उस ने उसी के उपर आरोप लगा दिया च्छार रुपेगा तो शुबह तो एक सो बाला नंबर गाड़ी लेके आती उसको साड़े ग्यारा बजे उसके बाद में तीन बजे उसको छोड़ देते हैं तो उसके बाद में फेर तीन बजे छोड़ देते हैं तो उसके बाद में एक पुलिस क्रमचारी और डिजायर गाड़ी और साथ मों परवीन नाम का लड़का जो इस वरका है जाट समुधाई से और दोनों आके उसको मार पीट करके गर्षे उठा कि उसको दक्के से ले जा सब्सक्राइब करने वाले सरकारी करमचारी पुलिस वाला उसके विरतारी होने चाहिए और जो जाट समुधाई से उसकी विरतारी होने चाहिए और जो भी आर्थिक साहता है सरकार से वह में मिलने चाहिए